हेलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। जब आप जल्दी में हो और आपको कुछ टेस्टी सा खाना हो तो ये आलू मटर वाला मसाला भात बना लीजिए। ये एक महाराष्ट्रियन recipe है और इसे कढ़ी, छाछ या फिर दही के साथ सर्व किया जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाते हैं आज की ये recipe. Recipe पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। मसाला भात बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है कुकर और कुकर में एक बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल। तो आज हम कुकर में बनाएँगे, झटपट बन जाएगा। तो जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा, हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, दो तेज पत्ते और एक दालचीनी का टुकड़ा। ये डाल दिया है। इसके बाद हम डालेंगे एक बड़े साइज़ का कटा हुआ प्याज। तो ये देखिए मैंने प्याज भी डाल दिया और दो कड़ी पत्ते भी साथ में गिर गए हैं, बाद में हम और डालने वाले हैं। साथ ही एक आलू भी गिर गया है। ये देखिए दो पिंच मैं डाल रही हूँ हींग। तो हींग आपको पसंद ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। तो हींग भी डाल दिया है और प्याज को हमें ब्राउन होने तक फ्राई करना है। उससे पहले हम डाल देते हैं दो चम्मच कुटा हुआ अदरक लहसुन। आप चाहें तो पेस्ट का यूज़ भी कर सकते हैं अदरक लहसुन के। अब डाल दिया है मैंने आधा चम्मच हल्दी। प्याज लाइट ब्राउन हो गए थे और गैस सिम पे करके मैंने आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच डाला है मिर्च पाउडर। आप फीका खाते हो तो कम भी डाल सकते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच मैंने डाला है गरम मसाला पाउडर। जो भी गरम मसाला हो वो डाल दीजिए। दो कटी हुई मिर्चें जिनको चार पीसेस में मैंने काट लिया था। और इस टाइम आप फ्लेम सीम पे रखिए, नहीं तो ड्राई मसाले जल जाएँगे। अब देखिए यहाँ थोड़े से करी पत्ते, एक बड़े साइज़ का कटा टमाटर और बड़े साइज़ का कटा हुआ आलू ले लिया है मैंने, ये भी डाल दिया। अब इनको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ आधा कटोरी छिले हुए मटर, हाँ मटर के बीज, और थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देंगे। अब अब डालेंगे हम नमक। तो एक चम्मच नमक डाला है मैंने और ये बहुत छोटा चम्मच नहीं है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लीजिए। नमक डालने के बाद हम क्या करेंगे, मिक्स कर देंगे और कुकर को जस्ट ढक कर रखेंगे थोड़ी देर के लिए, ताकि ये हमारी सब्जियाँ, आलू मटर, मिर्च मसाला एब्जॉर्ब कर ले। तो देखिए ढक कर रखा है बस। अब दो मिनट बाद मैंने खोल के देखा है तो कुछ इस तरीके से है। अब करते हैं मिक्स और अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे। तो मैंने डेढ़ कप चावल रख लिए हैं धोकर और अभी धोया है तुरंत, पहले से धोकर नहीं रखा हुआ था। तो ये डेढ़ कप बासमती चावल है।
ये भी इसमें डाल दिया है। पहले से धो के रखने की ज़रूरत नहीं है। और चावल डालने के बाद देखिए हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और चावल को बहुत देर तक भूनने की भी ज़रूरत नहीं है। तुरंत ही हम पानी ऐड करेंगे। तो डेढ़ कप चावल है और ढाई कप मैंने इसमें पानी ऐड किया है। देख सकते हैं आप, देखिए मिक्स कर देंगे और फिर हम कुकर की लिड बंद कर देंगे। अगर आपके चावल पुराने हो तो पानी इतना लगेगा और नए चावल हो तो आप थोड़ा कम पानी डालिएगा। देखिए मैंने अब कुकर की लिड बंद कर दी है और दो सीटी हमें हाई फ्लेम पे देनी है। अब हाई फ्लेम पे दो सीटी हो गई है, कुकर ठंडा हो गया है। खोल के देखते हैं तो देखिए हमारे खिले खिले चावल मसाला भात एकदम रेडी है। इसे मराठी में मसाला भात कहा जाता है, आप ऐसे पुलाव भी बोल सकते हैं। तो इसे हमें अच्छे तरीके से मिक्स करना होगा। अब पहले हरा धनिया डाल लेते हैं कटा हुआ, फिर हम इसे मिक्स करेंगे। तो हल्के हाथों से आप मिक्स कीजिएगा, हल्के हाथों से इसे मिक्स कर दीजिए और उसके बाद सर्व कीजिए। आप इसे दही के साथ या फिर कढ़ी के साथ या छाछ के साथ सर्व कर सकते हैं। तो मैंने इसके साथ सर्व किया है महाराष्ट्रियन कढ़ी और इसकी recipe भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। इस कढ़ी में बेसन नहीं के बराबर होता है, बहुत कम होता है और बहुत ही डाइजेस्टिव, बहुत टेस्टी होती है। तो ये भी आप एक बार ट्राई कीजिएगा। और आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए बेल बटन के साथ। Thank you.